दोस्तों, आज इस वीडियो में एक ऐसे फल के बारे में जानकारी लेकर आई हूँ जिसके खाने का सही तरीका हमें पता होना चाहिए। कब खाना है, कैसे खाना है और साथ ही साथ किन चीज़ों के साथ इसे नहीं खाना है, किन के साथ इसे खाना है। साथ ही साथ दोस्तों, ये जो फल है जिसे आप देख रहे हैं, ये है केला। बहुत ही सस्ता, बहुत ही स्वादिष्ट होता है और गुणों से भरपूर होता है। हम सब आसानी से केले को खरीद सकते हैं, केले को खा सकते हैं। ज़रूर खाइए, अगर नहीं खाते हैं तो आज से ही खाना स्टार्ट कर दें। यदि आपको शायद इसके पोषक तत्वों के बारे में इतनी जानकारी नहीं होगी जो कि आज मैं आपको देने वाली हूँ। जब भी केला खरीदें ना, हमेशा बंच में खरीदें। ये दिख रहा है ना ऊपर की जो इसकी नॉब दिख रही है, ये इस तरह से गट्ठा हुआ होना चाहिए, मतलब जुड़ा हुआ होना चाहिए। खुले हुए केले या जो केले का मुंह खुल जाता है, छिलका थोड़ा उतर जाता है, उस केले का सेवन बिल्कुल भी ना करें। वो केला बहुत ही ज़्यादा नुकसान करता है, उसमें बहुत सारे जम्स आ जाते हैं। इसलिए केला खरीदते समय हमेशा केले को पैक खरीदें। जब खाना हो केले को तभी छिलें। छिला हुआ, कटा हुआ केले का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। बस केले को छिलें और फटाफट खा लें। पहला तरीका तो ये है जो हम सबको ज़्यादा सुविधाजनक लगता है। चलिए अब पहले पोषक तत्वों के बारे में बता दूं, फिर बहुत सारी आपको इसमें रेमेडी भी बताने वाली हूं कि किन किन चीज़ों में किस तरह से आप इसे खाएं। भरपूर मात्रा में केले में आयरन होता है, हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है, खून की कमी को दूर करता है, हमें एनीमिक होने से बचाता है। जब भी कभी कमज़ोरी लगती है ना, थकावट लगती है, बेवजह ही किसी काम को करने का मन नहीं करता है, बिल्कुल हम बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रेस में रहते हैं ना, एक केला खा लीजिए, तनाव को कम करता है, हमारी कमज़ोरी को दूर करता है, हमारी थकावट को दूर करके हमारे शरीर में तुरंत ही एनर्जी लेकर आता है। तो एक केला आप खा सकते हैं। साथ ही साथ इसमें जो पोषक तत्व होते हैं दोस्तों, इसमें इतना कैल्शियम होता है, कैल्शियम होने के कारण केले का सेवन हमें हड्डियों के दर्द, जोड़ों के दर्द से भी आराम पहुंचाता है। तो केला ज़रूर खाएं आप। अगर दूध के साथ केला खाया जाता है तब तो ये सोने पे सुहागे के जैसा काम करता है, ये और भी फायदेमंद होता है। जो लोग वज़न को बढ़ाना चाहते हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा दुबले पतले कमज़ोर हैं और वज़न नहीं बढ़ रहा है जिनका, उन्हें केले का सेवन दूध के साथ ज़रूर करना चाहिए। इसके छिलके को तो कभी ना फेंकें। जब भी आप केले को छीलें ना, इसके छिलके को अपने दोनों हाथ दोनों पैरों पर अच्छी तरह से रगड़ लीजिए। पाँच मिनट तक मसाज करें और इसे लगा रहने दें पाँच सात मिनट हाथ और पैरों पर। हाथ पैरों में जो झुर्रियाँ आ जाती हैं, जो रिंकल्स आ जाती हैं, वो सारी चीज़ें बिल्कुल ही दूर होंगी। केले का छिलका बहुत उपयोगी होता है। जो लोग वज़न को घटाना चाहते हैं, बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, बेली फैट को रिड्यूस करना चाहते हैं, उन्हें केले के छिलके को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। एक गिलास पानी में इन छिलकों को बारीक बारीक काट कर उबाल कर सुबह के समय खाली पेट पीने से वज़न कम होता है।
शरीर की चर्बी जो होती है वह तेज़ी से पिघलने लगती है। तो इस तरह से केले के छिलके के भी बहुत से उपयोग है। केले की पत्ती का भी बहुत सारी दवाइयों में उपयोग किया जाता है, इसीलिए आयुर्वेद में इसका इतना महत्व है। हाँ, शाम के समय, रात के समय केले का सेवन नहीं करना चाहिए, सर्दी, खांसी, कफ की समस्या हो सकती है। तो कभी-कभी आप चाहें ना बच्चों को ज़रूर दीजिए। बच्चों के जो हड्डियां हैं कमज़ोर हो गई हैं या बच्चों का विकास हो रहा है, बच्चों ग्रोइंग स्टेज में होते हैं बच्चे, तो हड्डियों में मजबूती चाहिए, दांतों में मजबूती चाहिए। कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए बच्चों को एक केला दूध में मैश करके, दूध में मिलाकर, चाहे तो शक्कर डालकर भी दे सकते हैं। जो लोग वज़न को बढ़ाना चाहते हैं वे लोग भी शक्कर शक्कर डालकर दूध केला ले सकते हैं। जो वज़न को कम करना चाहते हैं उन्हें दिन में केवल एक केला खाना है और बिना दूध बिना शक्कर के। बढ़ाने वाले लोग अच्छे से खा सकते हैं, दूध भी डालिए, शक्कर भी डालिए, वज़न बढ़ जाएगा आपका। पर बहुत से लोग आजकल परेशान हैं, वज़न नहीं बढ़ रहा है, ये भी कमेंट आते हैं मेरे पास। तो खाली पेट कभी भी केले का सेवन ना करें। जब आप लोग ब्रेकफास्ट करते हैं, नाश्ता करते हैं दोस्तों, ब्रेकफास्ट के साथ ही आप केला खा सकते हैं। दोपहर को खाइए, लंच के आधे घंटे बाद खाइए। आप चार पाँच बजे चाय जब पीते हैं उसके पहले आप केला खा सकते हैं। शाम के पहले केला खा लीजिए, रात के समय केले का खाना वर्जित है। वात, पित्त और कफ रोग की संभावना होती, इसलिए ऐसा बोला जाता है दोस्तों। तो केला, कच्चा केला भी आता है। मेरे यहाँ तो कच्चे केले की बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। कमेंट करेंगे ना तो कच्चे केले की सब्ज़ी बनाकर भी आपको वीडियो बनाकर दिखाऊंगी दोस्तों। आप केले का बनाना शेक बना सकते हैं। बनाना शेक बनाने के लिए इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी में भिगा हुआ बादाम बारीक काट कर डालिए, दो तीन काजू डाल दीजिए अगर है तो, नहीं है तो छोड़ दीजिए। दूध केले को अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए और ये बन गया हमारा बनाना शेक। इसमें थोड़ा सा मैंने शक्कर डाला है, दो बादाम पानी में भीगे डाल सकते हैं। बहुत स्वादिष्ट होगा, शारीरिक कमजोरी दूर होगी दोस्तों और कई बीमारियों में केले का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। हाँ, जब आपको सर्दी खांसी है, कफ है, तब आप केले का सेवन बिल्कुल ना करें। तो दूध के साथ लेने से ये और भी ज़्यादा गुणकारी बन जाता है दोस्तों। और कच्चे केले की सब्ज़ी खाएं, अगर केला कच्चा है तो कभी भी ना खाएं, उसे पकने दें। अगर जल्दी पकाना चाहते हैं ना तो केले का जो डंठल है उस डंठल में आप अखबार लपेट दीजिए, न्यूज़पेपर को लपेट दीजिए, दूसरे दिन आपका केला पक जाएगा। कई बार हम लोग कच्चा केला ले आते हैं गलती से, तो फिर मैं कई बार ऐसे ही पकाती हूँ कि कच्चा केला नहीं खाना चाहिए। बनाना शेक बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच हनी शहद भी डाल सकते हैं, इसे मीठा करने के लिए और भी गुणकारी हो जाएगा।
तो कमज़ोरी भी दूर होती है दोस्तों, हाथ पैर के दर्द, जोड़ों के दर्द से राहत मिलती है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और कैल्शियम की कमी को तेज़ी से दूर करता है। कई बीमारियों से लड़ने की ताकत मिलती है अगर हम केले का सेवन करते हैं। सबसे बड़ी विशेषता यह है कि जो डायबिटिक पेशेंट है उन्हें भी केला खा लेना चाहिए, एक केला, ज़्यादा केला नहीं। केला जो होता है ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। डायबिटिक पेशेंट को तो वैसे भी मीठा खाना मना होता है, तो वे लोग अपने मीठे खाने की इच्छा की पूर्ति कर सकते हैं एक केला खा के। भरपूर मात्रा में इसमें पोटेशियम होता है और पानी होता है, पानी की कमी की पूर्ति करता है। पोटेशियम होने के कारण केले का सेवन हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, हमारे पेट को आराम मिलता है। अल्सर में भी बहुत फ़ायदेमंद है, अल्सर के कीटाणु मर जाते हैं। दमा व अस्थमा के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, परंतु दो केले से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। हाँ, आप यंग एज के हैं तो दो क्या तीन केले भी खा सकते हैं, आप जवान हैं, यंग हैं, नहीं तो बाकी लोगों को एक या दो केला, उससे ज़्यादा केला नहीं खाया जाता है। विटामिन सी से भरपूर होता है, कैंसर के खतरे को कम करता है और साथ ही साथ दोस्तों ये जो होता है केला जो होता है ये प्रेग्नेंट लेडी के लिए, माँ और बच्चे दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।